आज हम डिस्कस करेंगे कि Financial Management का क्या रोल है बिजनेस के अंदर। देखो, जिस तरह से ना पेट्रोल का रोल होता है ना कार के अंदर, कि भैया जितनी पेट्रोल होगी कार उतनी दूर तक आप ले जा सकते हो, उसी तरह आपके बिजनेस के अंदर भी Financial Management का बहुत बड़ा रोल है। अगर सही से आप बिजनेस के पैसे को मैनेज करोगे ना, तभी बिजनेस अपने गोल को अचीव कर पाएगा। और कुछ बातें मैं जो बता रहा हूं आपको, उसका पूरा का पूरा रोल है Financial Management का। उस बात पे ही ये सारी चीजें डिपेंड करती है कि आपका फाइनेंशियल का मैनेजमेंट कैसा है, आपके फंड्स का मैनेजमेंट कैसा है आपके बिजनेस के अंदर, राइट। तो सबसे पहला पॉइंट आता है, it affects the size and composition of fixed assets. यानी फिक्स्ड एसेट्स क्या है? जो एसेट्स आपने बिजनेस में खरीदा है बेचने के लिए नहीं, पर बिजनेस ही आप उससे चलाओगे। जैसे आपका स्कूल है, स्कूल में बस है, बेंचेस है, ये किस लिए खरीदा? बेचने के लिए नहीं खरीदा भाई। स्कूल वाले इसी से तो पैसा कमाएंगे। ये डायरेक्टली नहीं यूज होता, पर इनडायरेक्टली इससे पैसा कमाते हैं अपन। डायरेक्टली तो सर्विस जो प्रोवाइड कर रहे हैं उससे कमा रहे हैं, पर ये फिक्स एसेट्स भी बिजनेस के लिए बहुत जरूरी है। तो भाई साहब कितना फिक्स एसेट्स होगा, कितने आपके क्लासेस के अंदर बेंचेस होंगे, पूरे स्कूल में कितने बेंचेस होंगे, किस तरह के बेंचेस होंगे, है ना, छोटा होगा बड़ा होगा, ये डिपेंड करता है आपके पास फंड कितना है, ये आपके Financial Management पे डिपेंड करता है, राइट। तो ये सबसे पहली बात यही कह रहा है कि भैया ये ये बताना चाह रहा है कि कितना एसेट्स हमें बाई करना है, है ना, और किस साइज का बाई करना है, ये इस बात पर डिपेंड करता है। जैसे एक बहुत प्यारा एग्जांपल देता हूं मैं आपको। सपोज करो एक बेकरी है और बेकरी क्या कर रहा है, अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहता है और बड़ा करना चाहता है। तो बेकरी वालों को क्या करना पड़ेगा, ओवन्स खरीदने पड़ेंगे। तो इस डिसीजन में यहाँ पे फाइनेंशियल मैनेजर का रोल क्या गया भाई साहब? Financial Management का रोल यहाँ पर है कि भैया उनको डिसाइड करना है कि नया ओवन खरीदे या नहीं खरीदे, लार्जर बिल्डिंग खरीदे नहीं खरीदे, या रेंट पे चलाए, है ना, या दोनों खरीदे, ये इस बात पे डिपेंड करता है। तो इस टॉपिक पे अपन यहाँ पे यही पढ़ रहे हैं कि भैया ये फाइनेंशियल मैनेजर का ही रोल है कि कितने एसेट्स हमें खरीदने हैं और किस साइज के हमें खरीदने हैं। भाई सीधी सी बात है, जितना पैसा होगा उतना आप एसेट्स खरीद सकते हो। यहाँ पर एक डिसीजन भी लेना है ना कि अपन को कितना खरीदना, कितनी हमारी जरूरत है, ठीक है। दूसरा कहता है कि भाई साहब जैसे फिक्स एसेट्स वैसे करंट एसेट्स के बारे में भी आपको सोचना है कि कितना पैसा हमें करंट एसेट्स में फंसा कर रखना है। भाई साहब बहुत तरीके से डिसीजन लेना पड़ता है। अपन ज्यादा करंट एसेट्स में डेटर लोगों को ज्यादा पैसा उधार नहीं दे सकते, हमारा पैसा डूब जाएगा। ज्यादा इन्वेंट्री लेकर भी नहीं पटक सकते, है ना। क्यों? क्योंकि भैया इन्वेंट्री का प्राइस अगर डाउन चला गया तो, माल खराब हो गया तो, है ना। तो इसके बारे में भी डिसीजन लेना सही तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट रोल है यहाँ पे Financial Management का। और भाई ज्यादा पैसा अगर तुम फंसा के रखोगे बिना बात का इन्वेंट्री में, उसका ब्याज कौन भरेगा, ठीक है। तो ये चीज भी अपन को यहां तय करने में कौन मदद करता है, Financial Management, ठीक है।
नेक्स्ट और क्या कह रहा है, it affect the size of long term and short term financing. भाई आपका बिजनेस है, ठीक है सर, आप अपने प्रोडक्ट को या अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना चाह रहे हो, तो आप अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए क्या करोगे? जैसे आपका रेस्टोरेंट है, आप उसका नया ब्रांच खोलना चाह रहे हो, तो अब आपको यह भी तो तय करना पड़ेगा कि यार पैसा ना शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग से लाए या लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग से लाए। शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग क्या है, एक साल के अंदर अंदर जिसको अपन पे कर सके, या लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग जिसको कुछ सालों के अंदर अपन क्या कर सकेंगे, पे कर सकेंगे, एक साल से ज्यादा के लिए, है ना, एक साल के बाद जिसका अपन को पेमेंट करना है। तो ये बात भी तय किससे करेंगे अपन, Financial Management की मदद से, क्योंकि आपके बिजनेस का फंडिंग कैपेसिटी कैसा है, आप कितनी जल्दी अपने पैसे को चुका पाओगे, डिपेंड करेगा आपका बिजनेस कैसा चलेगा, आपका बिजनेस कैसा चल रहा है। तो उस तरीके से आपको यहाँ डिसीजन लेना पड़ेगा कि नहीं कि फंडिंग कहाँ से ले, शॉर्ट टर्म से ले या लॉन्ग टर्म से ले। तो ये भी आपके Financial Management पे ही डिपेंड करेगा, राइट। तो यहाँ पर भी अपन को ये तरह का डिसीजन लेना पड़ता है। दूसरा fourth, it affects the composition of डेप्ट and equity. Objective of financial management में मैंने पढ़ाया था आपको कैपिटल स्ट्रक्चर, वहां मैंने साफ बताया इस पॉइंट को कि भैया अपन को जो पैसे चाहिए होते हैं वो ओनर फंड या डेप्ट फंड से आता है, है ना, चाहे तो मालिक का पैसा आएगा चाहे उधार से आएगा। तो वो भी तो तय करना पड़ता है कि भाई साहब कितना मालिक से पैसा ले, कितना उधार से पैसा ले, वो भी बिजनेस को देखना पड़ता है। यार उधार से अगर इतना पैसा लूंगा, इतने ब्याज जाएंगे मेरे हर महीने, क्या बिजनेस उतना ब्याज दे पाएगा नहीं दे पाएगा। तो बहुत सारी चीजें होती हैं जो तय करना पड़ता है। तो ये चीज तो मैं फाइनेंसिंग डिसीजन आपको पढ़ाऊंगा आगे जाकर, वहां पर भी मैं आपको समझाऊंगा कि बिजनेस पैसा कहां कहां से ला सकता है और लाते वक्त क्या क्या चीजें उसको सोचना पड़ता है। तो अभी तो सिर्फ तुमको जितना बताया वो तुमको ध्यान में रखने का, ठीक है। Next, it affects the items of profit and loss account. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो बच्चा जल्दी से समझ नहीं पाता। देखो तुमको पता है कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या शो करता है हमें, कि भैया कितना पैसा बिजनेस के अंदर आया एक समय के अंदर, over a period of time, है ना, कितना पैसा बिजनेस ने बनाया। तो जो बिजनेस अर्न कर रहा है बेटा जी, तो अर्निंग के साथ साथ उसके एक्सपेंसेस भी होते हैं, खर्चे भी होते हैं, है ना। तो वो जो खर्चे हैं चाहे अर्निंग है, वो कहाँ जाती है, आपकी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। आप डेबिट में क्या दिखाते हो, सारे खर्चे दिखाते हो, और क्रेडिट में क्या दिखाते हो, सारे इनकम दिखाते हो। देखो इसको सुनना ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। तो चाहे आपके इनकम हो चाहे आपका एक्सपेंसेस हो, ये किसको इंपैक्ट डाल रहा है, किस पे आ रहा है, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पे आ रहा है। तो इसीलिए बोला it affect the item of profit and loss account. लेकिन कारण क्या बोलने का, इस बात को समझो। इस बात को समझाने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल से समझा देता हूं कि एक कैफे है जिसने डिसाइड किया कि भैया मैं मार्केटिंग के अंदर इन्वेस्ट करूंगा, ताकि मैं अपने कैफे के लिए मार्केटिंग करूंगा, जिससे ताकि मोर से ज्यादा से ज्यादा कस्टमर मेरे अट्रैक्ट हो।
तो भैया अगर आपका Financial Management अच्छा होगा तभी तो जो ये खर्चे होंगे मार्केटिंग के, आप इसको रिकवर कर पाओगे किससे, अपने रिवेन्यू से। तो भाई साहब ये यही कह रहा है कि Financial Management का यहाँ बहुत तगड़ा रोल है। अगर आपका Financial Management अच्छा होगा तो जो आपके एक्सपेंस है जब भी आप उससे क्या कर पाओगे, रिवेन्यू से रिकवर कर पाओगे, वरना आपको लॉस हो जाएगा। अगर आप रिवेन्यू ज्यादा कमाते हो और खर्चा आपका कम है और रिवेन्यू ज्यादा है आपका, तो भैया आपको प्रॉफिट होगा, है ना। तो ये अगर आपने मार्केटिंग की, आपने सोच समझ के मार्केटिंग की और जिससे आपका रेवेन्यू बढ़ गया, तो भैया पीएनएल जो है आपका हायर प्रॉफिट शो करेगा, अदरवाइज पीएनएल आपका लॉस दिखाएगा। तो इसलिए ये जो लॉस और प्रॉफिट की बात की है, इसलिए बोला कि इफेक्ट डालता है किस पे, प्रॉफिट एंड लॉस आइटम्स पे। तो बड़े ध्यान से हमने आपको ना क्लियर कर दिया कि भैया Role of Financial Management क्या होता है।